नमस्कार, मैं हूं अनुपम अनूप, आप देख रहे हैं thekhabardarnews. कुलदीप तिवारी केडी सतना channel के डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और एक्टर सब कुछ आज हमारे साथ हैं कुलदीप तिवारी जी। आइए स्वागत करते हैं। नमस्कार।
सभी को नमस्कार दोस्तों, और बहुत बहुत धन्यवाद आप सबको ढेर सारा प्यार बनाए रखने के लिए।
हम जानना चाहते हैं कि एक अच्छा विद्यार्थी अगर कलाकारी करने पर उतर आए तो लोगों का रिएक्शन कुछ अलग ही होता है, तो इस बारे में क्या कहना चाहेंगे आप, क्योंकि हमने सुना है कि आपका आप ही अच्छे विद्यार्थी हैं।
जी ये बात सही है, हालांकि मैं ज़्यादा अच्छा विद्यार्थी कभी नहीं रहा, बस अपना मीडियम ही था, 50 से 60, 65, 70, बस इससे ज़्यादा कभी नहीं गया। और आज भी हमारे समाज की यही सोच है दोस्त कि अगर कोई लड़का पढ़ाई के साथ साथ कुछ अलग कलाकारी के क्षेत्र में भी कुछ काम करता है तो समाज की ये क्षेत्र है, सोच है कि हमारा बेटा सिर्फ पढ़ाई के क्षेत्र में जाए क्योंकि उसका भविष्य इसी में है। और असल में होता ये है कि कोई भी क्षेत्र में अगर आप उत्तम कैटेगरी से हैं, आप अच्छा करते हैं उसको लेकर के, तो आप उस पर भी नाम कमा सकते हैं। अगर सचिन तेंदुलकर के पिताजी ने अगर बोला होता कि बेटा तुम केवल पढ़ाई करो और वो अपने क्रिकेट को लेकर इतना ज़्यादा नहीं प्रयास किए होते तो आज कहाँ होते वो।
बिल्कुल। और सतना से आपकी प्रारंभिक पढ़ाई हुई, उसके बाद रतलाम से आपने इंजीनियरिंग की, उसके बाद अचानक से कहाँ, कब और कैसे पहला वीडियो बनाने की प्रेरणा मिली आपको?
हाँ ये सही है। मैं मतलब पहले स्कूल में यही हमारी सतना से हुई, फिर उसके बाद गवर्नमेंट पॉलीटेक्निक कॉलेज मिला हमको रतलाम डिस्ट्रिक्ट का, तो तो हमने वहाँ से इलेक्ट्रिकल से अपना डिप्लोमा कंप्लीट किया। उसके बाद मैंने जॉब किया 2 साल 2.5 साल, और जब मैंने सभी जगह घूम कर थक हार कर जब मैं घर आया, उस टाइम पे मेरे दादाजी एक्सपायर हो गए थे और उस टाइम मैं फ्री था, तो मैंने सोचा कि यार कि क्यों नहीं, मैंने रियल एस्टेट वालों का वीडियो देखता था मैं उस टाइम पे, और भड़ाना जी भी शायद करते थे, तो थोड़ा कम पॉपुलर थे वो, तो इसलिए कम देखता था उनका वीडियो। तो कहीं ना कहीं कलाकारी शुरू से थी। मैं 9th class में था तब लोगों की मिमिक्री करता था, टीचर्स वगैरह की। इनफैक्ट एक बार मुझे टीचर ने जब बुलाया, बोला कि कुल ऑफिस में बुलाया, फिर मैं सोचा यार कि क्या वजह होगी कि मुझे बुलाया गया। तो मैम ने बोला कि कुलदीप सुना है तुम मिमिक्री वगैरह करते हो। मैं डर गया कि यार अब आज कुछ नहीं, अब क्या है, छोटी सी उम्र में हर कोई डरता है, अब आज के स्टूडेंट भले ही नहीं डरते हो, बात की बात है। मैंने कहा नहीं मैम मैं नहीं करता। फिर मैम ने बोला कि बेटा ये अच्छी बात है, अगर आप कलाकारी के क्षेत्र में हो या ऐसा कुछ तो बिल्कुल हमें बता सकते हो। तब से एक वीक में मंगलवार को पहले हमारे इधर बाल सभा हुआ करती थी, मतलब एक ऐसा पीरियड रखा जाता था, सेशन रखा जाता था जिसपे इंटरटेन करना पड़ता था। तो मैं उस टाइम पे जोक्स वगैरह सुनाना, मिमिक्री करना और जनरल नॉलेज की ये सब के क्वेश्चन वगैरह करना अपने दोस्तों के साथ किया करता था। मैडम पहले से ही आगे निकाल देती थी मुझे उठाकर कि आप आइए और ऐसा कीजिए, तो तभी से था। फिर मैंने जॉब वगैरह के साथ जब मैंने चैनल ओपन किया तो फिर मैंने कहा नहीं यार कुछ नहीं, फिर धीरे धीरे लोगों का प्यार मिलता गया तो मैंने इस चीज़ को yutube को अपने कंटिन्यू करता गया।
तो yutube बनाने की प्रक्रिया लगभग कितने वर्षों से शुरू हुई?
आ, वर्षों तो नहीं लगे हैं, अभी ढाई साल ही हुए हैं। आ, मतलब इकतीस अगस्त 2017 को चैनल बनाया था हमने और चार सितंबर को शायद वीडियो डाला था। वीडियो तो हमने पहले ही बना लिया था पंद्रह से बीस अगस्त के बीच में, पर उस वही पांडे भी था और और सुरेंद्र पांडे था मेरे साथ, तो हम लोग बैठे हुए थे तो सोचा कुछ नहीं, ऐसे ही पेड़ के नीचे बैठ के और मोबाइल से शूट करते थे। उस टाइम पे एडिटिंग वगैरह हम लोग से कुछ भी नहीं आती, हर बंदा धीरे धीरे सीखता है और वही चीज़ की है हमारी टीम ने, हमने भी सबको ही मिल करके। तो वो वीडियो अपलोड नहीं हो पाया। फिर कुछ दिन बाद हमने पहला वीडियो अपलोड किया था फ़नी हेयर कटिंग, पर वो अच्छा नहीं बना, इसलिए अभी वो प्राइवेट पे रखा हुआ है वो वीडियो।
अच्छा, अभी भी प्राइवेट पे करीब ढाई सालों से।
बिल्कुल, हाँ, ढाई सालों से ही प्राइवेट।
जी, तो क्या कब ओपन हो सकता है या फिर वो प्राइवेट ही रहने वाला है?
नहीं, वो ओपन नहीं होगा क्योंकि कुछ लोग देखने वाले उस चीज़ को गांव के जैसे ग्रामीण लोग हैं तो वो सही समझ लेंगे। हालांकि मैं अपनी देसी लैंग्वेज बजाऊँ बताऊँ आपको तो वो यही कहेंगे कि अरे ये तो बाल बनावत रहा, ऐसा करके, तो वो अच्छा वीडियो नहीं बना हुआ था, इसलिए मैंने उसको प्राइवेट ही करके रखा था।
कुलदीप तिवारी वैसे तो एक सॉफ्ट नेचर के लिए जाने जाते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि काफ़ी हार्ड नेचर उनका सामने आता है और ऑनलाइन गुस्सा भी सामने आता है। इस बारे में क्या कहना चाहते हैं आप?
नहीं, ऑनलाइन गुस्सा तो ऐसा नहीं है कि मतलब मुझे, मैं तो ये मानता हूँ और मेरे टीम के भी मेंबर हैं जितने, ये भी यही मानते हैं कि मुझे बहुत कम गुस्सा आता है और ऐसे ही परेशान भी करते रहते हैं मुझे कि भैया को गुस्सा आएगा नहीं, उनकी टांग की जो मज़े लेते हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि जब बात आत्मसम्मान के ख़िलाफ़ आए और कुछ कोई गलत बोलता है तो उसको जवाब देना चाहिए। अ, सभी यूट्यूबर जानते हैं जी, जितने ही मेरे भाई हैं बिंद के, कि मैंने आगे आकर पहले से किसी को नहीं कहा। इनफैक्ट किसी ने किसी को नहीं कहा है, एक दो को छोड़ दे तो वो बात की बात है। मैं तो यही चाहता हूँ कि आ, सभी लोग एक दूसरे का सहयोग करें और एक दूसरे को बढ़ने में साथ दें और साथ मिल के काम करें, ऐसा नहीं है। और मैं तो कभी किसी को कुछ भी नहीं कहा, गुस्सा वगैरह ऐसा नहीं है। बस हाँ, कभी सही चीज़ को लेकर के कुछ ना कुछ कहना और जवाब देना भी सही है।
और बिंध की अगर बात करते हैं तो बिंध में कई सारे कलाकार उभर करके सामने आ रहे हैं और हर टीम के साथ नए कलाकार जुड़ रहे हैं, लेकिन कुलदीप तिवारी जी के साथ जो पुरानी टीम है वो काफ़ी टाइम से वर्क कर रही है। नए कलाकार कब आएंगे?
जैसे कि नए कलाकार, देखिए किस किसको लेकर आप बोल रहे हैं कि किस टाइप से नए कलाकार?
मतलब आपके यूट्यूब चैनल पे जो हम चेहरे देख रहे हैं काफ़ी समय से वो चेहरे देखे जा रहे हैं, कुछ नए कलाकारों की दर्शकों की मांग होती है और नए कलाकारों से संबंध में है कुछ लोग लॉन्च हो सकते हैं, इस बारे में हम जानना चाह रहे हैं।
हाँ बिल्कुल हो सकते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन हमारी जो टीम है वो एक फैमिली की तरह है। मतलब शिखा हो गई हमारी बहन, आ, वो लड़की का प्ले करती है। पाड़े हो गया एक, मतलब वैसे बोले तो टपोरी बॉयस और थोड़ा रॉयल बंदा का प्ले करता है। मैं हमेशा शांत का प्ले करता हूँ क्योंकि हर व्यक्ति के ऊपर अलग-अलग एक्टिंग ही सूट करती है। तो हम लोग एक फैमिली की तरह इसलिए प्ले करते हैं। और अगर कोई जैसे सीनू हमारे इसमें थी तो वो जब आई थी तो उनने भी दो वीडियो किया हुआ था। अलग बंदा अगर हमसे कोई ऐड होगा तो ज़रूर वो भी आने वाले किसी वीडियो में दिखेंगे और जैसे ही हम लोग प्लान करेंगे तो ज़रूर सभी को कलाकार को लेंगे।
काफ़ी समय से आपके वीडियो आने बंद हो गए हैं और दर्शक काफ़ी इंतज़ार कर रहे हैं इस चीज़ को लेकर के, तो ये दर्शकों का इंतज़ार कब ख़त्म होगा, इस बारे में बताइए।
इंतज़ार तो समथिंग मार्च, अब देखिए क्या है कि मैं ऐसे कामों में बिजी हूँ, थोड़ा ज़मीन के विवाद में फंसा हुआ हूँ और जब से पापा एक्सपायर हो गए तो यार मतलब एक मिनट के लिए आप सोच के देखिए कि अगर जो बंदा फैमिली की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेकर रखता है तो उसको कुछ नहीं दिखता, सिर्फ अपना कर्तव्य और कर्म दिखता है और कुछ नहीं। ये सब मतलब ढाई साल से मैंने किया, मेरा एम था और आगे भी करूँगा। yutube वीडियोस और शॉर्ट फिल्म वगैरह में काफ़ी टाइम लगता है, हाँ, काफ़ी कुछ सोचना पड़ता है। जैसे कि मैं पहले की डेट पे अगर बताऊं तो रात रात भर अपन स्क्रिप्ट लिखा करते थे। अब खुद के मतलब ये कामों में इतना मेंटली टॉर्चर है इंसान, तो इस वजह से कुछ रोक करके रखा हूँ। लेकिन अपनी पब्लिक को ज़रूर ये चीज़ बताऊंगा, अपने दोस्तों भाइयों को सभी को कि यार थोड़ा सा वेट कर लो और सहयोग बनाए रखना, आपको उसी तरह बेहतरीन कलाकारी फिर से देखने को मिलेगी, एक अच्छे स्क्रिप्ट और अच्छे अभिनय के साथ।
स्ट्रगल आपकी ज़िंदगी चालू है ना? स्ट्रगल आपकी ज़िंदगी का एक हिस्सा बन चुका है, कभी ऐसा लगा कि अब नहीं करना चाहिए?
नहीं, देखिए स्ट्रगल हर इंसान की ज़िंदगी का एक बेहतरीन हिस्सा है और बिना मेहनत किए इंसान कभी सफल नहीं होता। आप जितनी मेहनत करोगे उतना ज़्यादा सफल होगे। और मुझे ऐसा कभी लगा तो नहीं कि अब नहीं करना चाहिए ऐसे करके। हाँ, ये ज़रूर है कि कभी उससे भी अच्छा देने के लिए कुछ टाइम रुकना पड़ता है और कुछ सोचना पड़ता है हर चीज़ों को लेकर के, और उतनी मेहनत करनी पड़ती है।
और इतने दिनों से जनता इंतज़ार कर रही है, दर्शक इंतज़ार कर रहे हैं, तो हम क्या मान सकते हैं कि कुछ बड़ा प्रोजेक्ट, कुछ बड़ा धमाका होने वाला है? अगर कुछ ऐसा होने वाला है तो दर्शकों को इस बारे में कुछ बताएं।
हाँ बिल्कुल, देखिए अभी हम लोग मतलब जितने भी कुछ यूट्यूबर्स हैं मिल कर के एक शॉर्ट फिल्म का, एक मूवी का प्लान बना रहे थे, रीवा से लेकर के भी और satna से लेकर के भी। लेकिन कहीं ना कहीं मूवी वगैरह और शॉर्ट फिल्म बनाने में ना काफ़ी टाइम लगता है एक अच्छा काम देने के लिए। इस वजह से मैंने सभी से, हम लोग एक दूसरे से बात किए, डिसाइड किए थे। लेकिन जब थोड़ा सा ये लग गया, हालांकि मुझे ही टाइम नहीं मिल पाया सब चीज़ मैं बताऊं तो, पहले तो एक ही जगह विवादित था ज़मीन को लेकर के, अब तीन तीन जगह चल रहे हैं। तो इस चीज़ के चलते फिर मैंने सभी से राय ली कि यार ऐसी ऐसी बात है, अब अगर मैं उस टाइम टाइम नहीं दे पाऊँगा तो कोई मतलब नहीं निकलेगा, इसलिए हमने थोड़ा सा पोस्टपोन कर रखा है। लेकिन ज़रूर देंगे, अच्छा देंगे और बेहतरीन देंगे, आप सब लोग को पसंद भी आएगा। थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए और सब साथ मिल कर के देंगे।
आपकी टीम में काफ़ी सारे लोग काम करते हैं, काफ़ी संतुष्ट होकर काम कर रहे हैं और काफ़ी लंबे समय से काम कर रहे हैं। अपने टीम मेंबर्स के बारे में क्या कहना चाहते हैं?
टीम मेंबर्स के बारे में अगर कहना चाहूँ तो सभी मेरे छोटे भाई बहन जैसे हैं। बहन तो सिर्फ एक ही है, जैसे shikha tiwari हो गई और मनीष पांडे हो गया, सुरेंद्र पांडे हो गया, सुबोध मिश्रा, सुमंत और राजन सिंह बुंदेला, है ना, और सन्नू दीक्षित, शुभांक, तो इन सब ने मेरा बहुत सपोर्ट किया है। मतलब स्टार्टिंग से मैं बताऊं तो शुभांक दीक्षित जो है मेरा चैनल क्रिएट करने वाला वही था। हम लोग क्या है कि एक चौराहे पे बैठे हुए थे तो मैं उसको डेली परेशान करता था, क्योंकि माइंड में वो चीज़ चल रही होती थी कि यार मुझे ये चीज़ करनी है, है ना। तो मैं उससे डिस्कस करता था कि यार सन्नू वीडियोस बनाने हैं, चैनल बनाना है। तो वो एक दिन गुस्सा के बोला गुरु ये लीजिए आपका चैनल मैंने क्रिएट कर दिया। उसके बाद फिर हमने सोचा कि यार कि बनाए कैसे, मोबाइल वगैरह था। फिर मैंने सुरेंद्र पांडे को कॉल किया। तो मेरे साथ एक चीज़ है, मैं बहुत धन्यवाद बोलूँगा सभी का कि मैं उन लोग को अगर ये बोल देता हूँ कि हाँ यार ऐसा करना है, तो वो लोग कभी ये नहीं कहते कि भैया ऐसा नहीं ऐसा करते हैं, वैसा नहीं वैसा करते हैं। वो हर चीज़ में चाहे कोई भी हो मेरे साथ का, तो हमेशा सपोर्ट करते हैं। फिर धीरे धीरे हम लोग वीडियोस करते गए। फिर पांडे आया, पांडे मनीष ने भी काफ़ी वीडियोस पे साथ दिया। फिर धीरे धीरे शिखा दीदी आई, वैलेंटाइन डे स्पेशल से लेकर, और आते धमाका मार दी थी, सीधे वो 5.5 मिलियन व्यू पे चला गया। देसी देसी वीडियो भी था, जैसे विजय राज भैया लोग के साथ, सभी लोग के साथ बनाया हुआ, तो वो भी काफ़ी वायरल था। इस तरह सभी के सतना का सपोर्ट मिला मेरे भाई लोग का। मतलब मैं पब्लिक के सामने कभी भी नहीं आया, फिर भी वो लोग मेरे को इतना सपोर्ट करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद है उन दोस्तों का, भाइयों का। और सभी का नेचर अच्छा है मेरी टीम में, चाहे कोई भी हो, सब मेरा सपोर्ट करते हैं, सब सहयोग करते हैं। एंड टाइम पे वो खड़े रहते हैं हमेशा काम को लेकर तत्पर। और मैं भी कभी ऐसा उनको कभी फील नहीं होने दिया कि नहीं यार ये चैनल सिर्फ मेरा है, आप लोग का नहीं है। और बस इतना ही कहना चाहूँगा इनके बारे में।
आपके टीम में कई सारे लोग काम करते हैं, लड़के भी काम करते हैं, लड़कियां भी काम करती हैं।
बिल्कुल।
अभी पिछले दिनों हैदराबाद में डॉक्टर प्रियंका रेप और हत्याकांड हुआ, जो बहुत ही दुखद और रूह को कपाने वाला था। तो आरोपियों के बारे में और देश की कानून व्यवस्था को लेकर के आप क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, ये जो दुखद घटना है, मैं बहुत ज़्यादा दुखी हूँ। इनफैक्ट पूरा, पूरा भारत बहुत ज़्यादा दुखी है, पूरा जितना भी वर्ल्ड है, जितने, जितने लोग को भी ये चीज़ की जानकारी हुई होगी। यहाँ तक कि मैंने आज पेपर में पढ़ा कि एक एथलीट की एक प्लेयर थी, उन्होंने इंडिया में पार्टिसिपेट लेना बंद कर दिया था। आज के, आज के उसमें मैंने न्यूज़पेपर में कहीं ना कहीं देखा है, व्हाट्सएप पे वो आया था कि वो इंडिया नहीं आई इस खबर को सुन करके। तो आजकल ये मेंटलिटी हो चुकी है लोगों की कि बहुत ज़्यादा ही दुखित है, दुखित करती है लोगों को और बहुत ज़्यादा गलत है।
आपके चैनल से अभी तक सिर्फ वीडियोज आए हैं, आने वाले समय में गाने और शॉर्ट मूवीज किस तरीके से आएंगी और कितनी देर में आएंगी, इस चीज़ के बारे में बताइए, और इन वीडियोस को बनाने में किन लोगों का सपोर्ट सबसे ज़्यादा रहता है, ये चीज़।
बिल्कुल, देखिए मेरे चैनल पे दो सॉन्ग भी आ चुके हैं। एक रैप सॉन्ग आया है जो मयंक विश्वकर्मा ने किया है और वो अपने नाम पे डियर एम वी बोलता है, तो छोटा भाई है उसने किया। और एक अंकित तिवारी रीवा से है, उसने एक लव सॉन्ग दिया, तो हालांकि उसका वीडियो नहीं आ पाया है। उसका वीडियो फोर्टीन फरवरी में आने वाला था इस साल, लेकिन लास्ट ईयर जब पापा एक्सपायर हो गए तो उसको पोस्टपोन करते करते फिर वो काफ़ी टाइम लग गया है। और हालांकि वीडियो को शूट करने में स्टार्टिंग से ही सुमंत का हाथ रहा है। वो बंदा एनी टाइम, हाँ, बड़े एनी टाइम कभी भी उसको बोल दो कि सुमंत अपन यहाँ शूट करने वाले हैं, अपन को यहाँ शूट करना है। और इनफैक्ट वो जब हम शूट करते हैं ना वीडियो में, तो पंचेस जो चीज़ होती है कहीं ना कहीं वो ऐसे बताता है जो मेरे मन में भी नहीं आ पाते, किसी के भी मन में नहीं आ पाते। तो उसका भी बहुत ज़्यादा हमेशा सपोर्ट रहा सुमंत का, तो उस सभी को इसीलिए मेरे साथ हैं और अपनी टीम को मैं सभी को धन्यवाद देता हूँ बहुत बहुत।
एक हाँ हाँ ठीक है। एक कलाकार के तौर पर, एक चैनल प्रोड्यूसर डायरेक्टर के तौर पर दर्शकों को आपकी तरफ से क्या संदेश देना चाहते
दर्शकों को सबसे पहले मैं यार बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा, क्योंकि इतना सहयोग, इतना प्यार, मैं बताऊं कि मैं शुरू से बाहर रहा हूं और मुझे जानता भी नहीं था कोई satna में, मैं ज़्यादा भी नहीं जानता था, लेकिन मेरे जो इतने भी भाई छोटे लोग हैं सभी ने सहयोग किया। और आज ये है कि काफ़ी लोग जानते हैं, ये तो नहीं कह सकता कि पूरा satna जानता है, आधा satna जानता है, जो भी है, लेकिन काफ़ी लोग जानते हैं। और छोटे-छोटे बच्चे, बड़े भाई जितने भी हैं सभी ने मेरा सपोर्ट किया है। बस एक स-, एक बार और सपोर्ट करना दोस्त, थोड़ा सा सहयोग बनाना, थोड़ा सा वेट कर लो, आपको अच्छा और बेहतरीन काम देखने को मिलेगा। अ, कुछ ना कुछ प्लानिंग चल रही है, बस थोड़ा सा सहयोग किए रहना, आगे चल के बहुत अच्छा काम आपको देंगे करके।
हैं? इतने सारे वीडियोज़ बनाए हैं, कुछ डायलॉग्स और कुछ वीडियोज़ के बारे में थोड़ा सा बताएं, कोई दमदार डायलॉग जो दर्शक बार बार सुनना चाहते हो आप।
आ, मुझसे मैं डायलॉग लिखता हूँ, जैसे अब अ, एक दो डायलॉग मैंने लिखे हैं। और पांडे के मुंह से ज़्यादा लोग डायलॉग सुनते हैं, क्योंकि पांडे की थोड़ा सा वॉइस ज़्यादा क्लियर है, है ना। अपन मैं केवल डायरेक्शन पे ज़्यादा काम करना चाहता हूँ, एज ए एक्टर कभी नहीं सोचा मैंने।
फिर भी एक एक्टर के तौर पर जो आपका फेवरेट डायलॉग हो वो?
पनौती साले, पांडे को मैं बोलता हूँ ये चीज़ को पनौती साले। और शिखा को जब भी मैं बोलता हूँ कहाँ मैडम, तो ऐसे करके वो, वो लाइनें होती हैं, वो डायलॉग्स हैं, तो इसलिए ऐसे ऐसे ही कहते हैं। The khabardar news को ढेर सारी शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद, आभार। और इनके चैनल को भी आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि विंध्य में हो रही गतिविधियों के बारे में आपको हमेशा जानकारी मिलती रहेगी और सपोर्ट मिलता रहेगा सब चीज़ का। तो से आप लोग भी इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को।
बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you so much. जय श्री राम।
ये थे हमारे साथ कुलदीप तिवारी केडी जी।
नमस्कार, धन्यवाद।
The Khabardar Hindi news channel के साथ जुड़े रहने के लिए the Khabardar Hindi news channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।